गुड अफ्टरनून और स्टुडेंट्स आज हम लोग मैट्रिक्स चेप्टर में ही कुछ नुमेंकल्स को और सॉल्व करेंगे इट मिन्स मैट्रिक्स चेप्टर के अंदर जितने भी एक साज है उसको आज हम लोग समझेंगे रिमेनिंग जितना भी कोशन है कि कैसे बनेगा सर तो आएए आप स्क्रीन पे देखिए ये आपका कोशन नंबर आप 12 देखिएगा इसमें जो डिफरेंट है सर उसको आज हम कुछ बताने का परियास कर रहे हैं आपको इट मेंस 8, 9, 10, 11 आप से बना होगा आप कोशन नंबर 12 को नोट किजिए इसमें की सरी ये कोशन बनेगा कैसे तो मैट्रिक्स गिवेन है सर इसका क्या करना है इन वर्स फाइंड करना है सर तो सबसे पहले जो हम लोग लिखते हैं A is equal to I A और A मैट्रिक्स गिवेन है उसको नोट डाउन कर लेंगे 6, minus 3, minus 2, 1 आइडेंटिटी मैट्रिक्स 1, 0, 0, 1 into A अब हम लोग इसको कॉलम बाई अपरेशन कर रहे हैं सर तो क्या सबसे पहले किसको 0 बनाना है सबसे पहले इसको 1 बनाना सर क्योंकि जब हम कॉलम बाई अपरेशन कर रहे हैं तो रोव आई चलेंगे तो रोव आई में देखेंगे पहला एलेमेंट 6 है यह 6 को 0 बनाना, 0 नहीं 1 बनाना कब बनेगा सर तो यहां 3, 2, 6 अगर करते हैं तो यह देखिए 0 बन जाएगा क्या बन जाएगा और यह ऐसे 1 बन नहीं सकता सर अगर कॉलम 1 में अपरेशन करेंगे C1 प्लस 2 C2 तो यह 0 बन जाएगा यही एक अपरेशन ही है जो कर सकते हैं और जैसे ही करेंगे तो देखिए क्या आजाएगा आपको बस इसको समझेगा कि इसमें करना क्या आजाएगा तो C1 प्लस 2 C2 करेंगे तो यहाँ देखिए C1 प्लस 2 C2 C1 के सारे कॉलम को लिख दीजिए इस कॉलम के सारे इलिमेंट को 6 माइनस 2 प्लस करना है C2 के कॉलम में 2 से इंटू करके तो 2 इंटू माइनस 3 प्लस 2 इंटू 1 यह 3 2 6 0 हो गया सर यह भी 0 अब देखिएगा कि जैसे ही आप्रेशन कॉलम 1 में किये तो इसके दोनों इलिमेंट 0 हो गया सर अधर रिमेनिंग मेरा माइनस 3 और 1 सेम ही रह जाएगा इसमें एक कॉंसेप्ट है को समझाने का प्रयास कर रहें आपको सेम उसी तरीका से इधर के भी मैट्रेक्स में करेंगे सर यहाँ देखिए इसमें कॉलम 1 का मेरा है 1 0 और प्लस करना है 2 इंटू यह 0 होगा यहाँ 1 से इंटू होगा यह 1 हो जाएगा यह 2 तो यहाँ कॉलम 1 में मेरा 1 और 2 हो जागा सर अधर इलिमेंट 0 0 इंटू ए अब जो यहाँ समझना है उसको हम समझाने का प्रयास कर रहें आपको कि एक तो कि हमको पहला इलिमेंट 1 चाहिए था 0 हो गया सर और देखिएगा यहाँ जो सबसे basic concept है जिसको कि समझना है अगर किसी भी row या किसी भी कॉलम कि सारे इलिमेंट 0 हो जाए तो उसका inverse possible नहीं है आपको एक method और हम बताये थे determinant method जो कि अभी पढ़ाये नहीं है लेकिन आपको निकालने के लिए सिखाये थे कि अगर determinant of a 0 आगे सर तो भी हम लोग लिखे थे not exist ऐसा हम आपको बताये थे और बोले थे कि अगर determinant of a not is equal to 0 अगर positive आएगा सर या negative आए तो यहाँ पे कहेंगे exist कर रहा है otherwise अगर यह नहीं पता है अगर यह नहीं पता है हम लोग matrix पर रहे हैं तो matrix में क्या करना है कि अगर किसी भी row या किसी भी column के सारे element सारे it means यहाँ 2 into 2 order का है तो इस row के सारे element 0 हो गया तो जैसे ही 0 हो गया हम लोग लिखेंगे inverse is not exist है ना हम लोग लिख सकते हैं a inverse is not exist क्योंने exist करेगा सर कवंकि एक column के सारे element 0 हो गया सर तो चाहे column यारो के सारे element 0 हो जाएगा तो उसका inverse possible नहीं है तो main basic यही था इस question number 12 में वो पहले हम बता चुके थे आपको कि एक और तरीका है determinant के method से उसको check करने का और determinant पताए भी थे कि basic हम लोग कैसे solve करते हैं अब आते हैं next question पे next question हम लो question number 13 question number 13 को आपनाए नोट किजिए question number 13 remaining second जो हमारा column होगा हो क्या होगा one minute it means row में करेंगे r1 row आपका है क्या r1 है 2 और minus 3 तो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग r2 को add करेंगे it means 2 plus 2 plus minus 1 हाना तो आपका क्या होजाएगा calculate होके r1 आपका क्या होजाएगा similarly इसी तरीका सिधर लिखेंगे minus 3 plus 2 तो यह हो जाएगा आपका 1 और यह हो जाएगा minus 1 यह r2 में लिखेंगे r1 में लिखेंगे 1 और minus 1 r2 मेरा same ही रहेगा सर क्योंकि r1 में operation क्या है r2 मेरा minus 1 और 2 is equal to same as हम लोग इसमें operation करेंगे second matrix में तो यहां भी frame यही होगा r1 प्लस r2 it means यहां direct आप देख सकते हैं कि r1 में r2 को add करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा 1 प्लस 0 1 0 प्लस 1 1 हो गया सर यह 0 1 into a अभी क्या हुआ था कि हम direct column में बनाते column में ही दिमाग चलता था अब हम लोग next step पे आएंगे अब यहां देखेगा याद किजेगा कि जब हम लोग row y काम करते थे तो कैसे बनाते थे column y it means 1 हो गया अब इस minus 1 को 0 बनाना बन जाएगा क्या अगर r2 प्लस r1 करेंगे सर it means r2 में operation करेंगे r2 प्लस r1 corresponding आप आएड किजे 1 प्लस r2 में करना है न minus 1 प्लस 1 0 हो जाएगा तो r1 को same लिख देंगे r2 में यह 0 हो जाएगा सर यह क्या हो जाएगा 2 प्लस minus 1 1 हो जाएगा तो मेरा इधर का काम हो जाएगा अब matrix के यह side में क्या करेंगे r2 में r1 सेम रह जाएगा सर यह 1 प्लस 0 1 1 प्लस 1 2 अब आप देखेगा कि सारा element आगे सर 1 minus 1 है उसको 0 बनाना वो और ही काम असान है it means r1 में आपको operation करना सर r1 में r1 प्लस r2 करेंगे मेरा काम बन जाएगा तो 1 प्लस 0 1 ही रहेगा सर minus 1 प्लस 1 0 यह 0 बन सेम ही है is equal to same as इसमें करेंगे तो क्यों हो जाएगा 1 प्लस 1 2 2 प्लस 1 3 1 2 इंटू A अब देखेंगे कि इधर identity matrix आगया सर therefore A inverse is equal to मेरा answer आगया 2 3 1 2 तो इस तरीका से आप इसको note कर लिजिए question number 14 जो कि आपके screen पे है आप उसको note किजिए question number 14 कि यह question बनेगा कैसे सर तो सबसे पहले हम लोग A is equal to I matrix given है 2 1 4 2 is equal to 1 0 0 1 into A अब मेरा मकसद है सर इधर identity matrix के form में change करना तो इसको column method से अगर solve करें तो c1 minus c2 किजिएगा it means इसको 1 बनाना सर तो अगर column 1 में column 2 को minus करेंगे तो मेरा काम बन जाएगा तो 2 में से 1 गया 1 हो जागा 4 में से 2 गया 2 हो जागा it means अगर c2 में अगर इसको 0 बनाना है मेरा next काम क्या है 1 1 गया सर row y चलते हैं second element में जाएंगे first row के second element में तो इसको 0 बनाना है तो जैसे ही आप c2 minus c1 करेंगे तो क्या होगा सर आप देखिएगा कि ये 0 आगया सर 1 minus 1 column 2 में operation कर रहा है न 1 2 ये 0 हो गया सर ये भी 0 हो गया is equal to इधर same as 1 minus 1 ये 0 minus 1 minus 1 हो गया और 1 minus minus plus 2 हो गया अब आप देखिएगा कि फिर क्या होगा सर कि किसी एक column का सारा element 0 हो गया हो गया ना जैसे ही किसी एक column या किसी एक row का सारा element 0 हो जाएगा तो हम लोग लिख सकते हैं A inverse is not exist it means उसका A inverse possible नहीं है जैसे ही किसी भी matrix के किसी भी matrix में किसी row या किसी column के सारे element अगर 0 हो जाए तो उसका inverse possible नहीं है यही एक different था दो question जिसका inverse नहीं possible था question नमबर 12 और question नमबर क्या ही फिर से बोलिए एक वार फिर से सर यहां देखिए matrix एक given है सेम है जैसे हम लोग काम करते आ रहे थे a is equal to i a लिख दिये अब मेरा मकसद था सर कि इधर identity matrix बनाना तो इसके according हम लोग operation शुरू किये तो जैसे ही second operation पर गिये तो देख रहे हैं कि किसी भी matrix यहां देखिए एक column का सारे element 0 हो गया हो गया ना तो हम अभी बता रहे थे आपको कि किसी भी column का सारा element या किसी भी row का सारा element 0 हो जाए तो उसका inverse possible नहीं है सब तो यह आपका इस type का दो question है आपका इसमें question number 12 और question number 14 जिसका inverse possible नहीं है आपको दे रखा inverse निकालने के लिए लेकिन उसका inverse पॉसिबल नहीं है याद किजिए कि जब हम multiplication आपको सिखा थे तो वहाँ भी आपको सिखा थे कि कब multiplication पॉसिबल नहीं है यह not exist वहाँ भी आपको बताये थे सेम उसी तरीका से यहाँ भी इन्वर्स में भी ऐसा केस आगया सर जिसका inverse पॉसिबल नहीं है तो इसको आराम से समझना है यही आपको चेक करेगा कि आपको बनाने आता है कि नहीं हो गया यह सर्ट ट्रॉस्ट फंड है एक 30,000 हैज मस्ट भी इन्वेस्ट हना 30,000 इंवेस्ट करता एक trust है जो इन two different types of bond दो different types of bond है उसके बीच तो किस type का bond है वो बोला है the first bond पे five percent interest per year it means the first bond है sir वो five percent interest दे रहा है per year and the second bond जो है वो seven percent per year दे रहा interest तो आपको बोला है using इसको मल्टिप्लिकेशन मेथट से बताना है कि 30,000 को कितने, मतलब 30,000 को क्या करना है, टू टैप्स में डिवाइड करना, इसा डिवाइड करना है, कि दो कोस्चन दिया हुआ, A और B, एट मिन्स एक कोस्चन हो गिया, कि हमको 1,800 क्या आना चाहिए, एटीन हंडेड हमको इंट्रेस्ट आना चाहिए, टोटल एनुवल इंट्रेस्ट, इट मिन्स जो हमारा 30,000 है, उसको ऐसा डिवाइड करें, दो बॉन्ड में, कि हमारा जो एनुवल इंट्रेस्ट है, जो कितना आना चाहिए, एटीन हंडेड आना चाहिए, सर, उसके लिए मैट्रिक्स मल्टिपिकेशन मिथड से इसको सोल्व करना है, कि कितने-कितने भाग में 30,000 को, 2% को हम दें, कि एक पे हमारा 5% इंट्रेस्ट दे रहा है, और सकेंड है जो 7% इंट्रेस्ट दे रहा है, यही है कोशन न, तो invest in bond, bond 1 करेंगे, bond 1, bond type 1, x, x रुपीज, अगर x रुपीज हम देते, पता नहीं है सर, हना, amount invest in bond type 1, यह type 1 है, type 1 का मतलब हो गया, यहाँ दो bond है सर, तो एक को type 1 कंसिडर किये, तो अगर 1 को 100 रुपीज दिये, टोटल कितना था, 30,000, तो सकेंड को क्या करेंगे, इसी तरीका से, amount invest in bond type 2nd, y रुपीज, y रुपीज भी बोल सकते हैं, या इसको एक चीज और बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, टोटल मेरा कितना था, टोटल 30,000 था, यही है न, टोटल 30 30,000 से सर, अगर 1 को X दे दिये, तो अधर को कितना देंगे, 30,000 माइनस X, यही देंगे न, यही देंगे न, तो यह होगी हमारा, अब matrix method से इसको बनाते हैं, कैसे सर, यहां matrix A is equal to हो गया, X और Y, एक matrix में आया, X और Y, X का मतलब जो A, टाइप A bond है, उसको क्या invest किये, और टाइप B को क्या दिये, हाना, यह पता नहीं है, लेकिन हम लोग late किये हैं, X, तो second को Y, या उसी के place पे 30,000 माइनस X भी बोल सकते हैं, तो कि total हमारा 30,000 से, और जो B matrix होगा सर, वो आपको column Y में लिखाएगा, it means, एक row मे तो दूसरे को column में क्यों लिखेंगे सर, आपको बताए हैं, कि matrix में जो multiplication होता है, row और column में चलता, it means, एक row तो second को column, इसलिए B matrix को column में लेंगे, और इसमें क्या लिखेंगे सर, जो आपका percentage है, कितना percent आपको interest मिल रहा, तो एक में 7% और एक में 5% है सर, यही है ना, आप इस तरीका से इसको note कर लेंगे, अब A into B कर लेंगे, A into B आपको matrix में आता है, X है सर, और second one Y है, और इसी तरीका से दुसरा 7%, आप percent है इसको 7Y, 100 मिलिख सकते हैं, और second one 5 by 100, percent में इसको इस तरीका से हम लोग लिख सकते हैं, यही है ना, अब आए, इसको multiply करते हैं, multiply करने आता है आपको, कैसे करते हैं, this into this, row into column करेंगे सर, और A B कितना है, यह जो total है सर, वही A B है आपका, कितना है total, total 1800 है ना, यह, यह total क्योंकि interest पे काम चल रहा, इट मेंस आपका A B given है, A B is equal to 1800, तो हम लोग A B के place पे 1800 लिखेंगे, और इसको multiply करेंगे, multiply इट मेंस X into, तो करेंगे तो 7X by 100, बीच में plus का sign होगा, क्योंकि row by column होता है, second row Y, तो 5 by Y, 100, अब हम क्या करेंगे, Y के place पे ये value put कर सकते हैं ना, क्योंकि Y ये भी है और ये भी है सर, तो next जो हमारा काम होगा, 1800 is equal to, यहां आपका 7X by 100 है, plus 5 into Y के place पे 30,000 minus X by 100, इसको अब हम लोग solve कर लेंगे, 1800 is equal to, 100 LCM ले लेंगे सर, 7X plus 5 into 30,000 minus X, जब आप इसको solve किजेगा, तो आपका answer आजाएगा, X, X के format में, X ऐसे ही आएगा सर, वो क्या आजाएगा, इसमें main यही समझाना था कि matrix form में कैसे लिखेंगे सर, अगर ये question आपको matrix के method से बनाना है, तो कैसे इसको बनाएगे, तो हमने इसको बताया कि invest कर लेंगे, एक को X, इतना रुपिया एक को दियें, सकेंड को Y, और Y का मतलब हो गया total का minus X, उसके बाद A हो गया और B हो गया जो percentage जितना उसको दे रहा है, फिर A into B करेंगे, तो वो मेरा total percentage हो गया total interest कितना आला है, वो, काम किया है, ठिकना, तोकि आपका की total 30,000 रुपिज है, इसको ऐसा दो type में divide करें, ये भी दे रखा है कि एक हमको 7% interest दे रहा है, और दुसरा है जो 5% interest दे रहा है, तो ये पता है कि दो जो bond है या जो दो company है, एक 7%, एक 5% interest दे रहा है, तो हमको बोला है कि हमको कितना चाहिए interest, ये आपको calculate कर दिया, 1800, इट मेंस 1800 हम चाहिए interest सर, उसके लिए हम लोग काम करें, तो कि कितना कितना में किसको divide करें सर, कि हमारा 1800 interest आ जाए, इट मेंस ए भी जो हमारा, ए भी जो आ रहा है, वो interest आ रहा है सर, एक हमारा क्या दिया हुआ, investment आ एक परसेंट, कि कितना किसको दे, और इस type से हमारा क्या है, इतना interest मिलेगा, तो ये दोनों को जो into करेंग सर, ये हमारा total interest हो रहा है, अब क्या किया है, यहाँ percentage में था, उसको हम क्या किये, convert के लिए change कर लिए, 7% था, उसको 7Y100, इसको 5Y100, लेकिन आपको पता है कि जब, इस question में आपका दो type का था, हाना, कि दो type से हम लोग क्या किये, जो भी total था, उसको दो type में divide किये, सर, एक को X माने, दूसरे को Y, और हम बोल रहे हैं कि Y को ही आप क्या कर सकते हैं, जो total है, उसमें से X को माइनस करेंगे, सर, वही तो Y होगा, अब हम क्या करेंगे, हमको total interest निकालना है, और question में पहले से दे रखा है, कि आपका total interest 1800 है, तो कितने में divide करें कि हमारा 1800 interest आ जाए, तो उसके लिए काम कर रहे हैं, यह मेरा MacTex के format में लिख दिये, यह जो दो पार्ट में divide किये उसको, और second को column के respect में लिखे हैं, क्योंकि जो row into column होता है, और यहाँ जो आपका दिया हुआ है, कि first को 5% सर, और second जो bond है, उसको 7% वो interest देता, उसी के recording हमने यहाँ data लिख दिया, अब यह दोनों को multiply करेंगे, percentage के format में सर, इसको fraction में change कर लिए, multiply आपको आता करने, row into column किजिएग आपका यहाँ से क्या करेंगे, यह जो y है सर, उसके place पे आप यह value put कर दिजिएगा, it means 30,000 minus x यहाँ put करेंगे सर, one variable में आपका question आजाएगा, उसके बाद हम लोग क्या कर लेंगे, solve कर लेंगे, इसको, इसको solve करके, और last में इसका answer, जो आएगा, वो क्या हो जाएगा, invest in one bond type, one, तो जैसे ही x का value आजागा सर, y फिर मेरा आसान हो जागा, 30,000 में x का value, x minus करेंगे, y आपका आजाएगा, तो main था इसमें समझाना कि इसको लिखेंगे कैसे सर, उसके बाद तो आप calculate कर ही लिजिएगा इसको matrix method से, और इसमें question number second जो दिया हुआ b में, वो बोला है क 2,000 चाहिए, यहां 1800 था, second में बोल रहा है कि अब आप उसको फिर से, दो टाइप में divide किज़े सर, कि total interest 2,000 चाहिए, तो जहां 1800 था, वहां 2,000 कर देजिएगा, तो यह question आप से बन जाएगा, अब question number 20 पर आते हैं हम लोग, अच्छे स्पढ़िए question number 20, books of a particular school, it means किसी a school के लिए, वो book लाया है, कितना है, तेन दर्जन chemistry book है, एट दर्जन physics book है, और तेन दर्जन economics book है, हाना, तो इतना book वो लाया है, उसके बारे में और detail दिया हुआ कि the selling price are rupees 80, 60 and 40, each respectively, it means each का वो price भी उसमें given है, तो each का मतलब हो गया, पहले जो दिया हुआ 80 वो किसका है, chemistry का सर, उसके बाद physics का दिया हुआ है, और last one economics का दिया हुआ price, आप से पूछ रहा है, find the total amount the book shop will receive from the selling all the book using matrix method से बताना है, कि अगर वो total को sale करेगा सर, तो उसको कितना price मिलेगा, हैना total वो cost पूछ रहा है, अगर वो sale करेगा, सारे का price दिया हुआ आपको, तो सबसे पहले क्या करेंगे सर, आइए इस question में कि कैसे इसको लिखेंगे matrix format में, तो सबसे पहले chemistry book, CB हम लिख रहे हैं, chemistry book, तो कितना वो? 10,000, उसको 12 से into करेंगे, तो 120 हो जगा total book, क्योंकि जो हमारा price दिया हुआ, each book का है सर, तो इसलिए ये 120 हो गया, next one है मेरा physics book, ये कितना है? 8 दर्जन, it means 96 book हो गया सर, और last one है economics book, ये भी आपका 10 दर्जन, it means 120 book हो गया, तो ये matrix A हो गया, matrix B क्यों होगा सर? ये तो पक्का है कि column में होगा, क्योंकि एक को हमने row में लिख दिया है, तो second को column में लिखना है, तो column में इसी respect में लिखेंगे, जिस respect में, row को लिखेंगे, it means chemistry, physics और economics के book का, each का price लिखा हुआ सर, तो first का है 80, second का है 60, और last one का है 40, पस में यही समझना था, कि एगर ये लिखने आ गया, कि matrix A ये है और ये B, तो जो आप A भी निकालिएगा, total जो cost होगा, it means total कितना price आएगा सर, ये total आपका A भी देगा, तो आप ये दो matrix आपके पास हो गया, 120, 96, 120, into 80, 60, और 40, आपको पता है, row into column हम लोग multiply करते हैं, it means 120 into 80 plus, 96 into 60 plus, 120 into 40, ये जो आएगा सर, calculate करके, यही आपका अंसर हो जाएगा, तो अगर इसको calculate कि जाएगा, तो कितना हो जाएगा, 9600 plus, ये कितना हो जाएगा, 57, 700, और ये 4800, हना, total कितना हो जाएगा सर, 120,000, 100, 160, तो इस तरीका से, total हम लोग निकाल लिए सर, matrix method से, तो इस type से, हमने आपको matrix का maximum question को cover किया है, आप इसको अच्छे से note कर लिजे पहले, तो बच्चों, आज का lecture हम यहीं paint करते हैं, फिर हम लोग next class में continue करेंगे, thank you very much,